हेलो स्टूडेंट स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर Saurav Classes में। आज मैं जेपीएससी मुख्य परीक्षा के लिए प्राचीन भारतीय इतिहास का 21वां टॉपिक चोलों की प्रशासनिक व्यवस्था लेकर उपस्थित हुआ हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। चोलों द्वारा अत्यंत कार्यकुशल शासन प्रणाली स्थापित की गई थी। सम्राट निरंकुश तथा सर्वोच्च सत्ताधारी होता था, परंतु मंत्रिपरिषद तथा अन्य अधिकारियों का उस पर नैतिक अंकुश रहता था। सम्राट और उसके सामंतों के बीच समय और परिस्थितियों के अनुसार हेर फेर होते रहते थे। साम्राज्य की रक्षा, न्याय और शासन का पूर्ण दायित्व सम्राट पर था। राज्य की सहायता और परामर्श के लिए मंत्री और अमात्य थे। उसकी आज्ञाओं की पांडुलियाँ उसके निजी मंत्री तैयार करते थे। आज्ञाओं को कहीं प्रेषित करने से पूर्व ओले नायक और पेरुंदरम नामक अधिकारी की अनुमति और हस्ताक्षर आवश्यक होता था। इनका लेखा राजकीय पंजी में रखा जाता था। चोल राजाओं के राजमहलों के सेवक वल्लभ के रूप में सम्मानित थे और अलग भवनों में बसाए जाते थे। प्रशासन की दृष्टि से चोल साम्राज्य अंतः विभाजनों के साथ सुविधाजनक क्षेत्रों में विभाजित था। यह विभाजन अवरोही क्रम में इस प्रकार था। वलनाडु अथवा मंडलम, उसके बाद है कोट्टम, तत्पश्चात है नाडु तथा कुर्रम। वलनाडु का अर्थ प्रांत, इसी प्रकार कोट्टम का अर्थ कमिश्नरी एवं नाडु का अर्थ जिला था। नाडु में कई कुर्रम कुर्रम को हम ग्राम समूह कहते हैं, होते थे। मंडलों का अधिकारी प्रांतीय शासक था तो पराजित स्थानीय राजाओं का कोई वंशज होता था। चोल शासकों ने एक शक्तिशाली सेना की स्थापना की।
और इनकी नौसैनिक शक्ति तो अभूतपूर्व थी। इस सेना के बल पर इन्होंने दक्षिणी पूर्व एशिया पर भी अपना प्रभाव कायम किया। उनकी पैदल सेना के मुख्य भाग पैदल, धनुर्धर, हस्ती सेना, अश्वारोही और जंगल में युद्ध करने वाले विशेष सैनिक थे। सेना अपनी सैनिक छावनियों में विभाजित था, जिसे कडगम कहते थे। ब्राह्मण सेनापतियों को ब्रह्माधिराज कहा जाता था। इसके अलावे सेना के अन्य उच्च अधिकारी थे तथा छोटी छोटी इकाइयाँ के अध्यक्ष थे। सैनिकों के समुचित प्रशिक्षण, अभ्यास एवं अनुशासन पर विशेष बल दिया गया था। साक्ष्यों के आधार पर चोल सेना में साठ हज़ार हस्तीदल तथा डेढ़ लाख पैदल सैनिक स्वीकार किए गए हैं। आगे बढ़ते हैं। भू राजस्व राज्य की आय का मुख्य स्रोत थे। कृषि उत्पादन का एक बटा तीन भाग भू राजस्व निर्धारित किया गया था। सीमा शुल्क, राहदारी, व्यवसायों पर आरोपित कर आदि से राज्य की आय होती थी। खानों, वन उत्पादों और नमक पर भी कर लगाए गए थे। इन करों से वसूले गए धन को राज्य के लोकोपकारी कार्य के लिए खर्च किया जाता था। ग्राम न्यायालय तथा जातीय पंचायतों के अतिरिक्त नियमित रूप से गठित राजकीय न्यायालयों द्वारा न्याय की व्यवस्था थी। प्रमाणों के रूप में दस्तावेज़ एवं गवाह पेश किए जाते थे। राजद्रोह के अपराध घोषित होने पर अपराधी को प्राणदंड के साथ साथ उसकी संपत्ति भी जब्त कर ली जाती थी। सामान्य अपराधों के लिए सामान्यता, जुर्माने तथा जेल की सजा मिलती थी।
चोल शासक सार्वजनिक हित के कार्यों पर बहुत धन व्यय करते थे। वे सड़कों, पुलों और नावों की समुचित व्यवस्था करवाते थे। सिंचाई की विस्तृत व्यवस्था थी। बड़ी नदियों के पानी को छोटी नहरों में ले जाने के लिए छोटी नहरें बनाई जाती थी। कृत्रिम जलाशयों, तालाबों और कुओं को सिंचाई के लिए प्रयोग किया जाता था। इस प्रकार निष्कर्षतः हम पाते हैं कि चोलों की प्रशासनिक व्यवस्था निरंकुश परंतु कुशल प्रशासनिक तंत्र द्वारा संचालित व्यवस्था थी, जिसने तत्कालीन परिस्थितियों के साथ सामंजस्य स्थापित करके एक सुदृढ़ प्रशासनिक व्यवस्था कायम की। इस प्रकार से हमारा यह विषय यहीं समाप्त होता है। धन्यवाद।